राहुल गांधी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे आज जयपुर दौरे पर हैं, जहां पर कांग्रेस के नए भवन का शिलान्यास करेंगे। उसके बाद हाउसिंग बोर्ड पर एक बड़ी सभा को संबोधित करेंगे। माना जा रहा है इस सभा में साठ हजार से अधिक लोग शामिल होंगे, लेकिन सभा से पहले ही चर्चाओं का दौर गर्म हो चुका है। सभा स्थल पर जिस तरह का पोस्टर लगा है, पोस्टर को लेकर चर्चाएं दुगनी हो गई है। दरअसल उस पोस्टर में सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, वेणुगोपाल, प्रभारी सुखजिंदर रंधावा, मुख्यमंत्री ashok gehlot, पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा और शांति धारीवाल की जो है फोटो लगाई गई है। इस लेकिन इस पोस्टर में sachin pilot की फोटो नहीं लगाई गई है। एक तरफ जो है कांग्रेस एकजुटता की बात कर रही है, राहुल गांधी भी आज सियासी शंखनाद बजाएंगे और सियासी शंखनाद के जरिए एकजुटता की बात कहेंगे, लेकिन जिस तरह पोस्टर में sachin pilot नहीं है, इसको लेकर कार्यकर्ताओं में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया। क्या कांग्रेस में अभी भी एकजुटता नहीं है? क्योंकि इससे पूर्व भी देखने को मिला था पार्टी के आला अधिकारी लगातार जो है राजस्थान के दौरे पर आए थे और एकजुटता की बात करने में लगे थे। पीसीसी वॉर रूम हो या फिर अलग-अलग जिलों में कांग्रेस की बैठक हो, और एकजुटता की बात उनकी ओर से कही जा रही थी कि हम एकजुट होकर मैदान में उतरेंगे और जो है वापस सत्ता में रिपीट करेंगे। लेकिन सत्ता में रिपीट करने से पहले ही राहुल गांधी जिस तरह जयपुर में आए हैं, बड़ी सभा को संबोधित करेंगे और दो दिन बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जो है जयपुर दौरे पर आएंगे, सभा को संबोधित करेंगे। संख्या बल किसका ज़्यादा होगा, इसकी तुलना भी की जा रही है। हालांकि आज की राहुल गांधी की सभा को लेकर बूथ स्तर, मंडल स्तर के पदाधिकारियों को जिम्मेदारी दी गई है, संख्या बल जुटाने की बात भी कही गई है। साथ ही साथ आज जिस तरह राहुल गांधी अपनी स्पीच में एकजुटता की बात करेंगे, लेकिन इस पोस्टर के जरिए हालांकि एकजुटता अब दिख नहीं रही है। एक तरफ sachin pilot लगातार दिल्ली के दौरे पर थे, आला कमान से संपर्क साधने की कोशिश भी की जा रही थी। हालांकि sachin pilot को सीडब्ल्यूसी का सदस्य तो बना दिया गया था। उन्होंने कहा था कि जो प्रदेश के जो प्रभारी थे सुखजिंदर रंधावा, वो भी लगातार कहते आ रहे थे कि राहुल गांधी सीनियर लीडर हैं और पार्टी ने उनको तवज्जो दी है, लेकिन क्या तवज्जो पोस्टर में मिलनी चाहिए थी या नहीं मिलनी चाहिए? पोस्टर में sachin pilot की फोटो नहीं लगाई, जिसके बाद नारेबाजी यूं कहें कि देखने को तो अलग-अलग जगह मिल ही रही थी, लेकिन अब जिस तरह पोस्टर से sachin pilot को नदारद किया गया है तो कहीं ना कहीं पार्टी कार्यालयों में यूं कहें सभा स्थल पर पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता चर्चा करने में लगे हैं। क्या अभी भी मतभेद और मनभेद कायम है? एकजुटता की बात तो आला कमान करने में लगा था और आज विधानसभा चुनाव को लेकर एक शंखनाद राहुल गांधी की ओर से भी किया जाएगा और एकजुटता की बात कही जाएगी। इससे पहले भी मुख्यमंत्री ashok gehlot, पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा और तमाम जो नेता हैं कांग्रेस से, वो एकजुटता की बात कर रहे थे कि हम एकजुट होकर मैदान में उतरेंगे, हमने विकास के काम किए हैं, विकास के काम को लेकर ही हम जनता के बीच में जाएंगे और जनता का समर्थन भी हमें मिलेगा और हम सत्ता में रिपीट करेंगे। हालांकि बीजेपी में तो सियासी जो मतभेद और मनभेद तो देखने को मिल ही रहे थे, लेकिन कांग्रेस कह रही थी कि हम पार्टी में सब कुछ सही है, मतभेद और मनभेद खत्म हो चुके हैं, पार्टी एकजुट होकर चुनाव लड़ेगी। हालांकि sachin pilot की फोटो पोस्टर में नहीं लगाना अब चर्चाओं का विषय बन गया है। क्या अभी भी पार्टी एकजुट नहीं है या फिर sachin pilot को दरकिनार कर रखा है, साइडलाइन कर रखा है? क्योंकि टिकट वितरण होंगे तो निश्चित तौर पर sachin pilot भी अपने दावेदारों के लिए टिकट मांगेंगे, लेकिन पोस्टर में उनकी फोटो ना होने से साफ जाहिर होता है कि अभी भी मतभेद और मनभेद कायम है। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.